हेलो फ्रेंड्स, आज मेरे बेटे को ना बहुत ही ज़्यादा मन था कि उसे बाहर के चाउमीन खाने हैं, तो मैंने बोला मैं घर में ही बिल्कुल बाहर जैसे बना करके तैयार करूँगी। तो यहाँ पे चाउमीन बनाने के लिए मैंने पानी गर्म होने के लिए रखा था और इसमें मैंने चार छोटे पैकेट noodles के डाले हैं। बिल्कुल छोटे छोटे पैकेट थे इसलिए मैंने चार लिए हैं। इसमें दो बड़े चम्मच मैंने तेल डाला, साथ में एक चम्मच यहाँ पे मैंने नमक डाल दिया है। अच्छे से मिक्स करेंगे और अब noodles को 90 टू 95 परसेंट तक इस तरीके से पका लेना है। इसे ओवर कुक मत करिएगा, नहीं तो ये बिल्कुल चिपचिपे से हो जाएंगे और चाउमीन फिर खिली खिली बन करके तैयार नहीं होगी। अब इसे छान लेंगे और इसके ऊपर डाल देंगे ठंडा पानी और इसे अब मैं फ़ैन के नीचे रख दूंगी। तो आप चाहें तो इसे किसी थाली में भी फैला करके रख सकते हैं, लेकिन मैं इसे ऐसे ही फ़ैन के नीचे रख दूंगी। अब यहाँ पे मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है और इसमें चार बड़े चम्मच तेल गरम कर लिया है। यहाँ पे मैंने एक बड़ा चम्मच लिया है बिल्कुल बारीक कटी हुई लहसुन और बिल्कुल थोड़ी सी मैंने अदरक ली है। इन्हें गरम तेल में डाल देंगे, हल्का सा सौटे होने देंगे और इसमें डाल देंगे बारीक कटी हुई एक हरी मिर्च। अब यहाँ पे मैंने प्याज, गाजर, शिमला मिर्च और थोड़ी सी पत्ता गोभी काट करके ली है लच्छों में। और सबसे पहले मैंने प्याज डाल दी है। प्याज को थोड़ा सा भुनने देंगे। फ्लेम मैंने मीडियम हाई रखी है, तो एक मिनट के लिए प्याज को भून लेंगे। और जब प्याज हल्की सी भुन जाए तो इसमें सारी सब्जियां डाल देंगे। सब्जियों को इस तरीके से पकाना है कि सब्जियों का जो क्रंच है ना वो ख़त्म नहीं होना चाहिए, मतलब उनमें कुरकुरापन आना चाहिए और वो हल्की सी पक भी जाएं। तो फ्लेम मैंने बिल्कुल हाई रखी हुई है। हाई फ्लेम में दो मिनट के लिए सब्जियों को इस तरीके से ना भून लेंगे, सौटे कर लेंगे। और यहाँ पे सब्जियाँ हल्की सी जब भुन जाएं तो इसमें डाल देंगे आधा छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर, या अपने स्वाद अनुसार आप डालें। और इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे। और फ्लेम आपको बिल्कुल हाई ही रखनी है। जब भी आपने बाजार में भी चाउमीन बनते देखा होगा, उन लोग हमेशा हाई फ्लेम में बनाते हैं। अब इसमें डाल देंगे एक बड़ा चम्मच सोया सॉस, इसी के साथ में एक बड़ा चम्मच यहाँ पे टोमेटो केचप डालेंगे। एक बड़ा चम्मच यहाँ पे मेरे पास शेजवान चटनी थी वो मैं डाल रही हूँ इसमें। और बस सारी चीज़ों को ना अच्छे से मिक्स करेंगे। एक मिनट के लिए सारी चीज़ों को भून लेना है आपको इस तरीके से। तो यहाँ पे सॉसेस जो हमने डाले हैं उसके साथ में सब्जियों को एक मिनट के लिए इस तरीके से भूनेंगे और इसमें अब डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। अच्छे से मिक्स करेंगे तो यहाँ पे जो सब्जियाँ हैं वो अच्छे से पक करके तैयार हो गई हैं। तो अब जो हमने noodles उबाल करके रखे हैं उन्हें इसमें डाल देंगे। तो सारे noodles मैं इसमें डाल दूंगी। और अब noodles को बहुत अच्छे से जो हमने वेजिटेबल्स तैयार किए हैं सॉस डाल करके उसके साथ में बहुत अच्छे से मिक्स करते हुए भूनना है। तो पहले बहुत अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। तो आप मिक्स करने के लिए कोई भी दो चम्मच ले लें इस तरीके से।
और ये जो noodles हमने डाले हैं ना, इसे भी दो मिनट के लिए हाई फ्लेम में भूनना है। और जब भी noodles बनाए ना, लोहे के बर्तनों में बनाएं तो noodles चिपकते नहीं हैं और बहुत अच्छे से बन करके तैयार होते हैं। तो यहाँ पे दो मिनट तक मैंने बहुत अच्छे से चाउमीन को भून लिया है और गैस का फ्लेम अब बंद कर दिया है। तो यहाँ पे बहुत टेस्टी बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल चाउमीन बन करके तैयार हो गई है। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही झटपट से बन जाती है, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। और अगर आपको हमारी recipes अच्छी लगती हैं तो आप Amazing kitchen recipes को कर लें सब्सक्राइब। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करें। Thank you for watching video.